हेलो गुड मॉनिंग गाइस तो आज का सुबह की सुर्वात हो गई है और अभी बस बन रहा है सिम्ला में चालू और टमाटर की सबजी बना रही हूं टमाटर मैंने काट के रख लिए हुए थे और सिम्ला मिच्छी और आलो भूंज रहा था उसके बाद टमाटर डालने के ब देन उसके बाद मैं पहले गुथे हुए आटे को कलेक्ट कर लेती हूं और इसकी चोटी चोटी लोगया काट लेती हूं ऐसे ही अपना काम निप्टा देती हूं जल्दी जल्द मम्मी भी बिच बिच में आते जा रही है और ये मेरी रोटियां तयार होने लगी है वो भी बिच बिच में आ जाती है दो तीन रोटियां से कही है ते बाद मैं आगे कि रोटियां को दीरती हो पस्ते तुम भी और पता नहीं है तो अपने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है पकी नहीं रही थी मैं लगादे पूरे काम लेप्टा ली है इसकी वेक्षी बस नहीं पर को सब्सक्राइब नहीं अदब बस हमारा देकते है रोचाएंगा देक्ष ब्रॉट पास जो पहला कि हमाया ब्रेक पास तेह यह जो है और मैं बस ऐसे ही रोटी चरिखती हूं गैस में रखता डारी ती और अभी है मेरी बढ़ी सायद पक्ति प्लिए थोड़ा और पक्ने भेंगे अब तक टमाटर पिछेस नहीं गलता अब तक सब्जी में सब्सक्राइब है जल्दी जल्दी से हो जाता है अधर्वाइस के काम हो नहीं बाता देशन रोटी बनाने के बाद अब हमारा अगला काम टार्गेट शुरू अब इसके बास इमला मिर्ची आलो और टमाटर पकग गया है अब उसमें हम रेगुलर मसाले एड़ कर लेंगे और रोटी को भी हम सेखते रहेंगे यह देखिए मेरी फुली फुली रोटियां तयार है यह हमने डाला हल्दी पाउडर दैन मिर्जी पाउडर और दैनिया पाउडर और हमारी सब्ची बनकर तयार हो जाएगी और सारे मसाला को डालने के बाद हमेशे थोड़े ज़र ढख कर और रख देंगे इससे यह तयार हो जाएगी सुखी सब्ची और रोटी बहुत अच्छी लगती है इसलिए हम इसे ही खाना प्रेफर करते हैं आपको खाना निकाल कर भी दिखाऊंगी आप सब वीडियो में लास्ट तक बने रहेगेगा हाँ आ है सब्ची ओब करते हैं है चली तो अതर्वार काना थैयार हो चुका है तो अब हम 30 जा लेंगे मां क्या करेंगे रोटी पर दीरे-धीरे से ङी लगाएंगेा बैली एमने पहली रोटी ली देन UK ऑपर लगाया और दूसरी रोटी को ईसके साथ अटेच कर दिया है और से थोड़ा से थोड़ा दे दब कर देंगे नेंदोनों रोटी में गी लग गया है अब हम दो धाली रगाएंगे एक मेरी और मेरी मम्मी की बस अब मारी धाल्या ते आ रहे हैं उसके बाद हम सब्जी अभी तक बंद नहीं किये है क्योंकि वह थोड़ तो यह जैन सब्जी डालने के बाद हम इसमें आम का अचार रख लेंगे यह से अमने ताली में रखा है और उसके बाद हम क्या रखेंगे हम रखेंगे कद्द की कट्टी सब्जी यह पहले की सब्जी है मैंने इस अभी नहीं बनाया है और यह कद्दों की खट्टी सब्जी बहुत अच्छी बनी थी मैं इसकी रेस्पी कभी बाद में आप लोगों केसां सेयर करूंगी और यह हैं हमारी थालियां तैयार हो गई है जो आप देख सकते हैं जै और अब इसके बाद मैं और ममी अपना रंच कर लेंगे हैं अबूरर कोशनी मदा कर लेंगे मूजी टीवी एंच कि बीना काना खाना में लगता है की मेरा अधा पैट संस्वार आ नहीं नहीं है जब तक मैं टीवी में चालो करके खाना ना खालो अभी टीवी चालो हो गया है पता नहीं वह टीवी केमरे में क्यों ऐसा आता है बट वह रियल में बहुत अच्छा चलता है और परफेक्ट चलता है उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है कर रहे हैं यहाँ मैं बताऊ कर रहे हैं और अपना लै जी इन कर करें के बाद मामी आपज इसकी असे डिगंड करने में आप लगों के साथ भी वीडियो सेयर करोई अब धोад मेरी ही कोरी बनने वाला है तो मैं उसके को अप्रस्ट को हम कि एलुड़... कि एलुड़ा लो